Hi friends, once again I am here and today we are going to learn active and passive voice. आज हम active और passive voice के बारे में पढ़ेंगे और हम जानेंगे कि इससे किस प्रकार से सेंटेंस बनाया जाता है। Active और passive voice ना केवल परीक्षा के लिए, यह अंग्रेजी बोलने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। सो चलिए देखते हैं। आइए हम Active और passive voice को देखेंगे कैसे बनता है। नंबर वन, Active voice के सब्जेक्ट को passive voice बनाते समय ऑब्जेक्ट में बदला जाता है। नंबर टू, Active voice को जब passive voice में बदला जाता है तो वर्ब के तीसरे रूप का उपयोग केवल किया जाएगा, यानी वर्ब के तीसरा फॉर्म का हम प्रयोग करेंगे। और तीसरे नंबर में हेल्पिंग वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब भी बदला जाता है। इसके मतलब हम जो is R M है, वाज वेयर है, have has had है, वो Active से passive voice में जब हम बदलते हैं तो वो भी बदल जाएगा। और चौथा नंबर हम देखते हैं बाई का प्रयोग करेंगे द्वारा के लिए। अब देखते हैं टेंस में यदि हम Active passive voice को बनाते हैं तो किस रूप से बनेगा। सो Active और ये आपका passive voice है। जब active voice present simple tense में होगा तो passive voice बनते समय इसमें हम is R M और वर्ब के थर्ड फॉर्म लगाएंगे। पास्ट सिंपल टेंस जब हम बनाएंगे सो हम यहाँ पर वाज वेयर थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। फ्यूचर सिंपल टेंस जब हम बनाएंगे सो हम यहाँ will be third form का प्रयोग करेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस जब हम passive voice में बदलेंगे सो हम is R M के साथ बीइंग का प्रयोग करेंगे और third form. Past continuous tense को बनाते समय was were being third form of the verb का प्रयोग करेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को जब हम passive voice में बदलेंगे so has have been third form का प्रयोग करेंगे। पास्ट परफेक्ट टेंस को जब हम बदलेंगे सो हम हैड बीन और थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। फ्यूचर परफेक्ट टेंस को जब हम बदलेंगे सो हम will have been third form का प्रयोग करेंगे। अब नीचे मैंने एक चार्ट दिया हुआ है, इसका प्रयोग नहीं होगा। केवल आठ टेंस से ही हम Active passive voice बनाएंगे। अब आप पूछेंगे मुझे कि ऐसा क्यों है। सो देखिए, यदि आप ध्यान देंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कौन सी फॉर्मूला आता है, has have been fourth form. So आपका देखिए यहां पर हैज have been already आ चुका है। फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आपका क्या लग रहा है, यहां पर हैड बीन का प्रयोग हो रहा है। ऑलरेडी देखिए यहाँ पर हैड बीन आ चुका है। फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में will be fourth form, अब देखिए यहाँ पर will be आ चुका है। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में will have been आता है, आपका यहाँ पर देखिए will have been यहाँ पर है, सो, ये नहीं बन सकता है। अभी अभी हमने पढ़ाई किया कि Active voice के सब्जेक्ट, नॉमिनेटिव के सब्जेक्ट के passive voice बनाते समय ऑब्जेक्ट में बदला जाता है, यानी जो सब्जेक्ट होगा हम उसे ऑब्जेक्ट में बदलेंगे। सो आई है तो हम मी का प्रयोग करेंगे, वी है तो हम आस का प्रयोग करेंगे, और यू है सो हम यू का प्रयोग करेंगे, ही है तो हम हिम का प्रयोग करेंगे, और सी है तो हम हर का प्रयोग करेंगे, और इट है तो हम इट का प्रयोग करेंगे, और दे है सो हम देम का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये दाऊदी ददाइन, ये मॉडर्न इंग्लिश में इसका प्रयोग नहीं होता है। सो चलिए एक सेंटेंस को Active voice से passive voice में बदल के देखते हैं। सो यहाँ पर मैंने प्रेजेंट सिंपल टेंस को लिखा और इसके फॉर्मूला को मैंने यहाँ पर लिखा। जब हम passive voice में बदलेंगे सो हम इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे। मैंने Active voice में एक सेंटेंस लिखा, देखिए he sings a song, और passive voice में लिखा a song is sung by him. ये कैसे हुआ? फॉर्मूला के अनुसार जब हम Active voice को passive voice में बदलते हैं सो हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप से इस्तेमाल करेंगे यहां पर। सो ए सॉन्ग को हम पहले लिए, उसके बाद फॉर्मूला के अनुसार हमने यहां से इज को लिया, इज सिंग से, क्योंकि यहां पर एस इसलिए मैं लगाया क्योंकि ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। सो चाहे कुछ भी हो आपके ये थर्ड फॉर्म में ही बदलेगा, संग। अब एक एजेंट आपको लाना ही पड़ेगा, वो हमेशा रहेगा बाय, और ही का आपका him. A song is sung by him. Next sentence को देखते हैं, he does not sing a song, ये आपका नेगेटिव है, सो हम इसमें भी लगाएंगे ए सॉन्ग is not. याद रखिएगा हेल्पिंग वर्ब के बाद ही नॉट लगेगा, और इसमें भी थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया, संग बाय हिम।
Next, does he sing a song, passive voice में इज को सामने लाएंगे, a song is sung by him. मैंने यहां पर एक फॉर्मूला बना के रखा है, उसे देखते हैं। एक्चुअल नियम से हम एक्टिव को जब passive voice में बदलते हैं तो हम क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट केसेस है उसको हम सब्जेक्ट बना देते हैं और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब यदि हो तो हम बदलेंगे, नहीं तो नहीं बदलेंगे। सो हेल्पिंग वर्ब के अनुसार बदल जाएगा। फिर यहाँ पर यहाँ पर आपको थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना होगा, फिर आपका बाय एजेंट का प्रयोग करना पड़ेगा दोबारा, और इस सब्जेक्ट को आपको ऑब्जेक्ट के रूप में बदलना पड़ेगा। लेकिन मैंने अपने हिसाब से एक फॉर्मूला बनाया, जैसे यहां पर देख रहे हैं नीचे सब्जेक्ट प्लस वर्ब ऑब्जेक्ट। यदि हेल्पिंग वर्ब हो तो आप वर्ब से पहले हेल्पिंग वर्ब लगा सकते हैं। सो, यहां पर मैंने कर दिया ऑब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब के थर्ड फॉर्म, फिर बाय लगा दिया और मैं ऑब्जेक्ट केसेस को ला दिया यहां पर, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट केसेस में आता है ऊपर के आप जो देख रहे हैं। सो इस कारण मैंने इस प्रकार मैंने फॉर्मूला बनाया। यदि मैं इस फॉर्मूला के बारे में बात करूं सो ये ट्रेडिशनल ग्रामर के अनुसार ये गलत है, ऐसा नहीं बनेगा, लेकिन हमें समझने के लिए यही आसान है। सो ऑब्जेक्ट से हम ऑब्जेक्ट केसेस में हम बदल देंगे। Next, subject does not verb object, हम हमने यहां पर ऑब्जेक्ट को ला लिया, फिर हेल्पिंग वर्ब को लाया, नॉट लगाया, third form by object cases को लगा दिया। फिर next, does subject verb object, यहां पर हेल्पिंग वर्ब को सामने लाया, फिर ऑब्जेक्ट को लाया, थर्ड फॉर्म लाया, बाय ऑब्जेक्ट केसेस। आइए कुछ सेंटेंस को बना के देखते हैं। प्रेजेंट सिंपल हमने अभी अभी देखा है, अब देखते हैं पास्ट सिंपल। पास्ट सिंपल में एक्टिव से हम passive voice में बदलने का प्रयास करेंगे। I killed a snake, a snake was killed by me. I did not kill a snake, a snake was not killed by me. Did I kill a snake? Was a snake killed by me? Future simple, she will buy a car, a car will be bought by her. So यहां पर देख रहे हैं कि will का will be में बदला गया, ध्यान दीजिएगा। She will not buy a car, a car will not be bought by her. Will she buy a car? Will a car be bought by her? आइए प्रेजेंट कंटिन्यूअस को देखते हैं।
I am writing a letter. A letter is being written by me. I am not writing a letter. A letter is not being written by me. So यहाँ पर is R M है, so आपको being जरूर लगाना है। Am I writing a letter? Is a letter being written by me? Past continuous. I was driving a car. A car was being driven by him. He was not driving a car. A car was not being driven by him. Was he driving a car? Was a car being driven by him? Present perfect continuous tense को देखते हैं। Active. She has finished her work. Her work has been finished by her. She has not finished her work. Her work has not been finished by her. Has she finished her work? Has her work been finished by her? Past perfect continuous. Active. They had completed the assignment. The assignment had been completed by them. They है, so they का objective कैसे होगा? Them. They had not completed the assignment. The assignment had not been completed by them. Had they completed the assignment? Had the assignment been completed by them? Future perfect continuous. Active. You will have started the job. The job will have been started by you. You will have not started the job. The job will not have been started by you. Will you have started the job? Will the job have been started by you? आइए हम अभी कुछ हिंदी के माध्यम से देखते हैं। हो सकता है कुछ लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि हिंदी का मीनिंग नहीं दिया है, सो मैंने यहाँ पर आप लोग के लिए एक आइडिया को दिया, आप इस आइडिया को समझने का प्रयास करें। Active voice, passive voice.
He sings a song. A song is sung by him. वो गीत गाता है, उसके द्वारा गीत गाया जाता है। He doesn't sing a song. A song is not sung by him. वो गाना नहीं गाता है, उसके द्वारा गीत नहीं गाया गया है। Does he sing a song? Is a song sung by him? क्या वो गीत गाता है? क्या उसके द्वारा गीत गाया गया है? सो, आप Active voice के ट्रांसलेशन के अनुसार आप बदल सकते हैं और आप खुद इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। सो, ध्यान रखें और सीखते जाएं।
Thank you so much friend for watching my video. Please subscribe, like and comments and don't forget to click bell icon. साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ और स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना ना भूले। फिर से मैं एक नई सब्जेक्ट के साथ आप लोग के साथ मिलूंगा।